नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पूर्वी लद्दाख में तनाव कम करने के लिए कई कदमों की घोषणा करते हुए भारत और चीन की सेनाओं ने अग्रिम मोर्चे पर और अधिक सैनिक न भेजने का निर्णय किया है। भारत और चीन के सैन्य कमांडो के बीच हुई छठे दौर की वार्ता के संबंध में भारतीय सेना और चीनी सेना ने मंगलवार देर शाम एक संयुक्त बयान में कहा है कि वास्तविक नियंत्रण रेखा पर स्थिति को स्थिर करने के मुद्दे पर दोनों पक्षों ने गहराई से विचारों का आदान प्रदान किया। राज्य में मानसून के सक्रिय रहने का असर मंगलवार को राजधानी समेत कई क्षेत्रों में रहा। मौसम विभाग के वैज्ञानिक ने बताया कि आने वाले दो दिनों तक आसमान में बादल छाए रहेंगे। इस दौरान गरज के साथ एक दो स्थानों पर हल्के से मध्यम दर्ज की बारिश भी हो सकती है। विभाग के अनुसार 25 और 26 सितंबर को आसमान में गर्जन वाले बादल बन सकते हैं। एक नवंबर से देश भर में शुरू होगी ग्रेजुएशन की क्लास। शिक्षा मंत्रालय ने कोरोना वायरस के बढ़ते खतरे और देश में लागू अनलॉक 4.0 के बीच कॉलेज खोलने को लेकर बड़ा ऐलान किया है। शिक्षा मंत्रालय ने यह घोषणा करते हुए कहा है कि एक नवंबर से देश भर में ग्रेजुएशन की क्लास शुरू होगी। मंत्रालय ने इसको लेकर शेड्यूल भी जारी किया है। बता दें कि कोरोना वायरस के कारण देशव्यापी लॉकडाउन के बाद से देश भर में ग्रेजुएशन के क्लास भी बंद हैं। झारखंड में 1207 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो बोकारो से सड़सठ, चतरा से छः, देवघर तैंतीस, धनबाद चौरानवे, दुमका बारह, जमशेदपुर एक सौ चौबीस, गढ़वा चौदह, गिरिडीह अठारह, गोड्डा सड़सठ, गुमला दस, Hazaribag इकहत्तर, जामताड़ा आठ, खूंटी दो, कोडरमा तेरह, लातेहार दस, लोहरदगा तेरह, पाकुड़ चार, पलामू एक सौ दस, रामगढ़ उनसठ, रांची दो सौ अठहत्तर, साहिबगंज से आठ, सरायकेला तिहत्तर, सिमडेगा आठ, पश्चिमी सिंहभूम से एक सौ पाँच मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या तिहत्तर हजार नौ सौ अड़तालीस है, जबकि साठ हजार सत्ताईस लोग स्वस्थ हुए और छह सौ इकतालीस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या छप्पन लाख चालीस हजार चार सौ छियानवे है, जबकि पैंतालीस लाख इक्यासी हजार आठ सौ बीस लोग स्वस्थ हुए और नब्बे हजार इक्कीस की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस अस्सी हजार तीन सौ इकहत्तर मिले हैं, जबकि सतासी हजार इक्यासी लोग स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में मंगलवार को पंद्रह की मौत हुई है, जो जमशेदपुर से सात, पश्चिमी सिंहभूम से चार, बोकारो, Hazaribag, कोडरमा, दुमका से एक एक की मौत हुई है। मंगलवार को चौदह सौ सत्ताईस संक्रमित स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची तैंतीस सौ चौंसठ, पूर्वी सिंहभूम तेईस सौ अठहत्तर, धनबाद नौ सौ इक्यानवे, कोडरमा आठ सौ अठासी, Hazaribag छः सौ अंठावन, सरायकेला छः सौ उनचालीस, पश्चिमी सिंहभूम चार सौ तिरपन, बोकारो तीन सौ निन्यानवे, गुमला तीन सौ उनासी, रामगढ़ तीन सौ छियालीस, गिरिडीह दो सौ सतासी, चतरा दो सौ पचहत्तर, खूंटी दो सौ पैंतालीस, सिमडेगा दो सौ तीस, गोड्डा दो सौ उनतीस, लातेहार दो सौ चौबीस, पलामू दो सौ चौबीस, लोहरदगा दो सौ पंद्रह, दुमका दो सौ चार, देवघर एक सौ इक्यानवे, गढ़वा एक सौ पैंतालीस, साहिबगंज एक सौ चौदह, जामताड़ा एक सौ तेरह, पाकुड़ नब्बे मरीज एक्टिव हैं।
खाद्य सुरक्षा योजना को लेकर प्रखंडों में विशेष शिविर कल। रांची उपायुक्त। राज्य में 15 नवंबर को खाद्य सुरक्षा योजना शुरू किया जाएगा। इसमें गरीब लोगों को प्रति माह सब्सिडी वाले पाँच किलो खाद्यान्न एक रुपये प्रति किलो की दर से दिया जाना है। बता दें कि इस योजना में रांची जिला से कुल एक लाख बत्तीस हज़ार पाँच सौ चौदह लोग सम्मिलित किए जाएँगे। योजना का लाभ लेने के लिए तीस सितंबर तक ऑनलाइन या ऑफलाइन दोनों माध्यम से आवेदन दिया जाना है। लाभार्थियों को शहरी स्थानीय निकायों, जिला प्रखंड और पंचायत स्तर पर वार्ड के आधार पर अलग अलग किया जाएगा। बता दें कि उपायुक्त छवि रंजन ने 24 सितंबर को प्रखंड, अंचल, पंचायत व वार्डों में विशेष शिविर लगाने का निर्देश दिया है। साथ ही साथ सभी बीडीओ सीओ को टीम गठित कर इस योजना के तहत प्राप्त आवेदनों की जाँच करने को कहा है ताकि योजना का लाभ सही लोगों को मिल सके। सहायक पुलिसकर्मी बारहवें दिन भी हड़ताल पर। झारखंड के बारह जिला से आए अढ़ाई हज़ार सहायक पुलिसकर्मी बारहवें दिन भी मोराबादी मैदान में हड़ताल पर डटे रहे। बता दें कि सात पुलिसकर्मियों ने मिथिलेश ठाकुर से मुलाकात करने की कोशिश भी की है, लेकिन मुलाकात नहीं हो पाई है। सहायक पुलिसकर्मियों का कहना है कि उनकी हड़ताल तब तक खत्म नहीं होगी जब तक उन्हें अस्थायी नहीं किया जाता। पुलिस पदाधिकारियों को भी मोराबादी में शिफ्ट में ड्यूटी कराई जा रही है। रात के वक्त सहायक पुलिसकर्मियों को काफ़ी ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। सरकार सुप्रीम कोर्ट जाए मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने सदन के बाहर मीडिया से कहा कि सरकार को niyojan niti पर हाई कोर्ट के फैसले को सर्वोच्च न्यायालय में चुनौती देनी चाहिए। उन्होंने कहा कि पिछली सरकार ने संविधान के अनुच्छेद सोलह तीन के तहत संवैधानिक रूप से पांचवीं अनुसूची के तहत तेरह जिलों के लोगों के लिए शत प्रतिशत जॉब आरक्षित किया था। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि झारखंड के सभी लोगों को तभी प्रतिनिधित्व मिलेगा जब संविधान के अनुच्छेद सोलह तीन के तहत कानून मानेंगे। झारखंड में मानव तस्करी रोकने की दिशा में अब तक का सबसे बड़ा कदम उठाया गया है। राज्य के 16 जिलों में एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट थाने खोले गए हैं। राज्य सरकार के गृह, कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग ने इस संबंध में अधिसूचना जारी कर दी है। भारत सरकार के निर्देश पर राज्य सरकार ने ये थाने खोले हैं। संबंधित जिलों के एक थाने में एएसटीयू थाना होगा, लेकिन इस थाने का कार्यक्षेत्र संपूर्ण जिला में होगा। बता दें कि एएसटीयू थाना धनबाद, पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां, गढ़वा, Hazaribag, कोडरमा, चतरा, रामगढ़, बोकारो, पाकुड़, देवघर, जामताड़ा, साहेबगंज, गोड्डा, गिरिडीह, लातेहार में खोला गया है। हाथियों से हो रहे नुकसान को रोकेगा वन विभाग। पश्चिमी सिंहभूम हाथी प्रभावित जिला है। आए दिन हाथी गाँवों में घुसकर लोगों के घर में रखे धान को खा जाते हैं, वहीं खेतों में लगी फसल भी नष्ट कर देते हैं, घरों को तोड़-फोड़ करते हैं। इसमें आम लोगों को जान की भी क्षति होती है। बता दें कि वन विभाग ने हाथियों की रक्षा तथा मनुष्यों के साथ होने वाले टकराव को रोकने के लिए वन प्राणी प्रबंधन योजना तैयार किया है। इस योजना को chief of wild life Ranchi से भी स्वीकृति मिल चुकी है। इस योजना को सारंडा तथा चाईबासा वन प्रमंडल के 18-18 गांवों में लागू किया जाएगा।
तिरपन हजार करोड़ कहाँ खर्च किए नहीं बता रहा सरकार का विभाग। झारखंड सरकार के विभिन्न विभाग कुल मिलाकर तिरपन हजार तीन सौ उनासी करोड़ रुपए का हिसाब नहीं दे रहे हैं। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट में इसका खुलासा हुआ है। सीएजी ने इस राशि की धोखाधड़ी की आशंका जताई है, इसलिए समय सीमा निर्धारित कर इसके तहत उपयोगिता प्रमाण पत्र जमा नहीं करने वाले विभागों और निकायों का अनुदान रोकने की अनुशंसा की है। रांची में ड्रग्स डिपार्टमेंट ने एक करोड़ की नशीला दवा की जब्त। राजधानी रांची के नया टोली सिमलिया में ड्रग्स डिपार्टमेंट ने एक करोड़ रुपए की नशीली दवा जब्त की है। बता दें कि मौके पर से दो आरोपी फरार भी हो गए हैं। एक दिन पहले गुमला ड्रग्स डिपार्टमेंट की टीम ने कुछ दवाओं को जब्त किया था। पकड़े गए लोगों से मिली जानकारी के आधार पर रिंग रोड के निकट छापेमारी कर 250 कार्टून दवाओं को जब्त किया गया है। गिरिडीह से 50 लाख रुपए का ठगी कर डॉक्टर फरार। गिरिडीह के बगोदर थाना क्षेत्र के जीटी रोड मंझिलाडीह के एक किराए के मकान में वर्षों से रह रहे डॉक्टर देवव्रत मलिक ने ग्रामीणों से लाखों रुपए की ठगी कर परिवार समेत फरार हो गया है। जब लोगों की जानकारी हुई तो मंगलवार की सुबह लोगों की भीड़ दुकान के बाहर लग गई। बताया जाता है कि उक्त doctor bank of India Bagodar शाखा से करीब 9 लाख एक्सरे मशीन के नाम पर लोन ले रखा था। वहीं मंझिलाडीह गांव व भोले भाले महिलाओं से लाखों की ठगी कर फरार हो गया है। भाजपा शासन में एक राज्य को दो हिस्सा में बांटने की हुई थी कोशिश, hemant Soren. झारखंड विधानसभा के मानसून सत्र में मंगलवार को मुख्यमंत्री hemant Soren ने सदन की बैठक दोबारा शुरू होने पर हाई कोर्ट के फैसले पर प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए कहा, जैसी करनी वैसी भरनी। मुख्यमंत्री ने कहा कि पूर्ववर्ती भाजपा शासन काल में एक राज्य को दो हिस्सा में बांटने की कोशिश की गई थी। सरकार अदालत के आदेश की समीक्षा करेगी और समीक्षा उपरांत कोई निर्णय लेगी। फिलहाल niyojan niti मामले में हाई कोर्ट का निर्णय लागू है। मुख्यमंत्री ने कहा कि झारखंड हाई कोर्ट से पूर्ववर्ती सरकार द्वारा बनाई गई नियमावली को लेकर आदेश दिया गया है। इससे हजारों लोगों की नियुक्ति प्रक्रिया स्थगित हो गई है। niyojan niti रद्द होने पर सदन में हंगामा। niyojan niti रद्द करने को लेकर हाई कोर्ट के आदेश की आड़ में मंगलवार को विधानसभा में विपक्ष ने जमकर हंगामा किया। पहली पाली में जैसे ही सदन की कार्रवाई शुरू हुई, भाजपा के विधायक हाई कोर्ट के आदेश के लिए राज्य सरकार को जिम्मेदारी ठहराते हुए इस पर चर्चा की मांग करने लगे। इसके जवाब में सत्ता पक्ष के विधायक भी हाई कोर्ट के आदेश के लिए पूर्व की रघुवर सरकार को जिम्मेदारी ठहराने लगे। बता दें कि भाजपा विधायकों ने राज्य सरकार पर niyojan niti पर हाई कोर्ट में सही तरीके से पक्ष नहीं रखने तथा बचाव नहीं करने का आरोप लगाया है।
चिकित्सक नियुक्ति मामले में हाई कोर्ट ने सरकार से मांगा जवाब। झारखंड हाई कोर्ट के जस्टिस एस के द्विवेदी की अदालत में राज्य में चिकित्सक नियुक्ति को लेकर दाखिला याचिका पर सुनवाई हुई। इस दौरान अदालत ने राज्य सरकार से जवाब मांगा है। अदालत ने राज्य सरकार को यह बताने को कहा है कि संविदा पर काम करने वाले चिकित्सकों को नियमित करने की क्या योजना है। अदालत ने दो सप्ताह में योजना की जानकारी मांगी है। डाकिया योजना के तहत 35-35 केजी अनाज आदिम जनजाति के घर तक पहुंचाए रांची उपायुक्त। डाकिया योजना के तहत लाभुकों तक घर घर राशन पहुंचे, इसका सभी वीडियो ख्याल रखें। किसी भी लाभुकों को घर से बाहर निकलने की जरूरत न हो। यह निर्देश मंगलवार को समाहरणालय सभागार में पीवीजीटी ग्रामोत्थान योजना की समीक्षा बैठक में डीसी छवि रंजन ने दिए। बता दें कि डाकिया योजना के तहत आदिम जनजाति के परिवारों को डोर टू डोर राशन उपलब्ध कराया जाता है। आदिम जनजाति परिवारों को निःशुल्क 35-35 किलोग्राम अनाज उपलब्ध कराया जा रहा है। धन्यवाद। समय के अभाव के कारण आज के लिए बस इतना ही। कल से आपको पच्चीस खबरें नियमित रूप से मिलते रहेंगे, तो वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर अवश्य करें। साथ ही साथ आप हमें अपना सुझाव अवश्य दें। Thank you.